So hey guys, welcome back with another video. So friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं lesson number 12, why English is so hard. कहने का मतलब ये बोल रहा है कि इंग्लिश इतना कठिन क्यों है। तो फ्रेंड्स, हम ये पढ़ रहे हैं Class 4th का, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और फ्रेंड्स, अगर Class 4th की आपको और भी वीडियोस देखनी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है आपको लिंक दिए हैं, वहां से आप देख सकते हो या चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिख के रखा है उसे हम समझते हैं। यहाँ पे बोलता है why English is so hard. तो कहने का मतलब अब जो हम पढ़ते हैं क्या बोलता है, we will begin with a box and the plural is boxes. कहने का मतलब जब एक बॉक्स हम लेते हैं तो उसे बॉक्स बोलते हैं, ठीक है, लेकिन उसका प्लूरल होता है बॉक्सेस। बट यहाँ पे बोलता है but the plural of ox should be oxen not oxes. लेकिन बोलता है कि ऑक्स का जब हम प्लूरल बनाते हैं तो वो ऑक्सन बनता है, जो कि ऑक्सेस नहीं बनता है, ऐसा ये बोल रहा है। मतलब कहने का मतलब बॉक्स का बॉक्सेस हुआ तो ऑक्स का ऑक्सेस क्यों नहीं हुआ, ऑक्सन क्यों हो गया, ये बोल रहा है। You may find a lone mouse और a whole lot of mice. कहने का मतलब आप जब एक चूहा देखते हो तो आप उसे माउस बोलते हो, या बहुत सारे चूहे देखते हो तो आप माइस बोलते हो। But the plural of a house is houses not hice. कहने का मतलब माउस और हाउस एक जैसे, तो माउस का प्लूरल माइस है, बट हाउस का प्लूरल हाइस क्यों नहीं है, हाउसेस क्यों है, ऐसा वो बोल रहा है, ठीक है। समझो ज़रा, बहुत फनी चीज़ वो बोल रहा है, समझो। हाउस का हाइसेस, माउस हाउस का हाउसेस, हाउसेस, बट माउस का माइस, ऐसा वो बोल रहा है। आगे बोलता है if the plural of man is always called man. यहाँ पे जो मैन होता है एक सिंगल आदमी, जब बहुत सारे आदमी आते हैं तो उन्हें हम प्लूरल में मैन बोलते हैं। Why shouldn't the plural of pan be called pen. कह रहा है तो फिर पैन को हम, जैसे मैन को मैन बोलते हैं तो पैन को पेन क्यों नहीं बोलते, पैंस क्यों बोलते हैं, पैंस, ऐसा वो सोच रहा है, ठीक है। देखो इसीलिए रूल्स होते हैं सबके, सब ट्रिकी, कुछ ट्रिकी, अ, होते हैं, ठीक है, ट्रिकी वर्ड्स होते हैं जिनके अलग-अलग होते हैं, ठीक है, हर जगह सेम रूल अप्लाई नहीं होता। अब क्या बोलता है, and I speak of a foot and you show me your feet. कहने का मतलब हम एक पैर को फूट बोलते हैं, लेकिन आप हमें फीट दिखाते हो, मतलब आप दोनों पैर दिखाते हो, तो दोनों पैर होता है फीट। जैसे एक दांत को हम टूथ बोलते हैं, टूथपेस्ट, टूथ मतलब एक दांत, पर प्लूरल में हम उसे तीथ बोलते हैं। तो उसी तरह ये बोल रहा है फूट, फूट मतलब एक पैर, लेकिन आप हमें तो दोनों पैर दिखाते हो जिसे हम फीट बोलते हैं। But I give you a boot, जब हम आपको एक बूट देते हैं यानी कि जूता देते हैं, would, would a pair be called beat, तो बूट को हम बीट बोलेंगे? बिल्कुल नहीं, बूट्स हो जाएगा वो, ठीक है। तो फूट का फीट, तो ये बोल रहा है तो क्या बूट को हम बीट बोलेंगे, ठीक है। तो ऐसा ये फनी बोल रहा है कि इंग्लिश हमारा ऐसे फनी होता है। अब देखो आगे क्या बोलता है, That one may be that, अब क्या बोलता है, एक के लिए हम बोलेंगे दैट, अगर वो जो दूर है वो दैट हम बोलेंगे। And three may be those, और वहाँ पे अगर दूर में एक लोग खड़े, एक हैं तो उसे हम बोलेंगे that, that person, एक आदमी है तो that person. अब वहाँ दो तीन आदमी है तो दूर है हमसे, तो हम उन्हें इशारा करके बोलेंगे those, those persons. अब यहाँ पे बोलता है yet the plural of hat, इसीलिए तो जो प्लूरल है हैट वुड नेवर बी होज, जैसे दैट का दोज हो गया, लेकिन हैट का प्लूरल होज नहीं होगा, हैट्स होगा, ठीक है। यहाँ पे ये ऐसा बोल रहा है। अब क्या बोल रहा है आगे देखो, आगे पेज पर क्या बोलता है, the masculine pronouns are he, his and him. जो मस्कुलिन प्रोनाउन है, जैसे एक लड़का है उसे हम ही बोलते हैं, ही मतलब वह, हिज मतलब उसका, हिम मतलब उसको। But imagine the feminine, feminine जिसे हम शी बोलते हैं उसे शिज और शिम नहीं बोल सकते, उसे हम क्या बोलते हैं, शी के लिए आ, हर, हर ही बोलेंगे, ठीक है, रियल में। तो यहाँ पे बोलता है कि क्या हम जैसे ही के लिए हिज और हिम बोलते हैं तो शी के लिए शीज और शिम बोलेंगे क्या, ऐसा वो सोच रहा है, बट इमेजिन करो जरा। हाँ बोलता है सो आवर इंग्लिश, तो इसलिए आवर इंग्लिश जो हमारी इंग्लिश है, I think you will all agree, आप जो है मेरी बातों से सहमत होगे, is the trickiest language you ever did see. कहने का मतलब ये जो हमारी इंग्लिश है मुझे ऐसा लगता है ये बहुत ट्रिकीएस्ट लैंग्वेज, इसमें बहुत ट्रिक लगते हैं, बहुत दिमाग लगाना पड़ता है, जैसा कि आपने आज तक कभी देखा होगा, समझ रहे हो। तो अब जो है ये हमारा एक्सप्लेनेशन हो चुका है। अब यहाँ पे थिंग्स टू डू बोला है, बोलता है answer the following question, what makes English the trickiest language. हमारे इंग्लिश को ट्रिकीएस्ट लैंग्वेज क्या बनाता है भाई, उसकी स्पेलिंग, अलग-अलग प्रकार की स्पेलिंग, अलग-अलग प्रकार की मीनिंग, हर जगह सेम रूल अप्लाई नहीं होता, एक ही रूल से सारे वर्ड्स नहीं बनते, ठीक है, समझ में आ रहा है। सबके अलग-अलग वर्ड्स होते हैं, रूल्स होते हैं, जिन्हें आप हायर क्लास में जरूर पढ़ोगे और विश्वास मानिए बहुत मजा आएगा। अब आगे सेकंड बोलता है write the singular of the following. अब देखो यहाँ पे प्लूरल दिया हुआ है, ऑक्सेन, माइस, मैन, फीट। तो ऑक्सेन का हो जाएगा ऑक्स, माइस का हो जाएगा माउस, मैन का मैन, फीट का फूट, ऐसा होगा। राइट द प्लूरल्स ऑफ। अब यहाँ पे बोलता है प्लूरल लिखो, बूट का बूट्स हो जाएगा, हाउस का हाउसेस हो जाएगा, दैट का दोज हो जाएगा और पेन का पेन्स हो जाएगा, नॉट पेन, वो ऐसा ही बोल रहा था ना। अब क्या बोलता है second, make a list of other tricky example you know, keep adding to your list. अब क्या करो, आप अलग-अलग ट्रिकी, बहुत सारे ट्रिकिंग जो एग्जाम्पल आप जानते हो उन्हें लिस्ट बनाओ और अपनी लिस्ट में उन्हें भी ऐड करो। अब आगे क्या बोलता है third, list the funny words you find in this poem. जैसे एग्जाम्पल हाइस दिया था, माउस, अ, हाउस के लिए, फिर उसके बाद हाइस दिया था, हाइस, तो ये इसकी कोई मीनिंग नहीं हुई, इसलिए जो है ये फनी लैंग्वेज जितने भी आपको पोएम में दिखते हैं उनका आप यहाँ पे लिस्ट बनाओ। अब आगे जो है फोर्थ नंबर पे वो क्या बोलता है, A pronoun is a word that use in a place of naming word. यानी प्रोनाउन क्या होता है? प्रोनाउन ये होता है जैसे हम किसी नेमिंग वर्ड यानी नाउन की जगह पे बोलते हैं। जैसे अगर मैं बोलूँ राम जो है, राम एक लड़का है, तो राम इज़ अ बॉय, तो राम की जगह अब दोबारा बोलूँगा वह बहुत अच्छा खेलता है, तो मैंने राम को बोला वह, ही, ही प्ले, ही प्लेज वेरी वेल, ठीक है, तो राम को मैंने ही बोला फॉर एग्जाम्पल। अब यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल यहाँ बोलता है वी, वी मतलब हम, we, we use he, his, him in place of John. John को हम क्या बोल सकते हैं? जॉन को बोलते हैं जॉन बहुत अच्छा लड़का है, लेकिन हम बोलते हैं ही, he is a good boy, ठीक है। John's and to John respectively, कहने का मतलब जॉन्स, जॉन्स पेन। अभी मैं बोलूँ जॉन का बैग, जॉन्स बैग, इसके लिए बोलूँगा मैं हिज बैग रिस्पेक्टिवली, ऐसे मतलब यहाँ पे हिज, हिम, ये सब क्या है? प्रोनाउंस, प्रोनाउन वर्ड है। Write what you will use to Mary, Mary's and to Mary in the following sentence. आप क्या बोलते हैं? मैरी इज़ माई फ्रेंड। अब यहाँ पे मैरी के लिए आप क्या यूज़ करोगे? मैरी इज़ माई फ्रेंड, तो मैरी के लिए आप क्या यूज़ करोगे? आप ये बोलोगे Mary is my friend, Mary मेरी दोस्त है, ठीक है। एंड यहाँ पे आप बोल सकते हो कि शी इज़ वेरी इंटेलिजेंट, तो यहाँ पे मैरी के लिए आप शी यूज़ कर सकते हो, यानी मैरी, अब मैरीज, अब यहाँ पे मैरी का, सो हम क्या बोल सकते हैं? हर, समझ रहे हो, हर बैग, ठीक है, हर, आ, हर बैग हो जाएगा, ऐसा कुछ example. And this is Mary's notebook. अब यहाँ पे क्या बोलता है? This is Mary's notebook, Mary का नोटबुक, तो हर, हर नोटबुक यहाँ पे मैरीज की जगह पे आप हर, हर बुक कर सकते हो। I want to return it to Mary, Mary को रिटर्न करना चाह, रिटर्न करना चाहता हूँ, तो मैरी के लिए आप ये भी कह सकते हो कि I want to return it to her. Mary की जगह आप नाम की जगह आप उसका प्रोनाउन यूज़ कर सकते हो हर। तो यहाँ पे देखो फ्रेंड्स, आपका ये लेसन भी समाप्त हो चुका है। बहुत ही मज़ेदार लेसन था, फनी लैंग्वेज में, ठीक है, फनी था एकदम, बहुत बढ़िया। आपको ज़रूर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, have a good day.